स्पोर्स की लेटेस अबडेट के लिए हमारा चैनल सब्क्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन कर जूर दुआएं नमस्कार दोस्तों आज सवी का सवागत है हमारे चैनल हाई टेक स्पोर्स पर दोस्तो हकी बल्ड कप के मैच में इंगलेंड हकी टीम ने बल्ड नमबर दो अर्जेंटिना को रुमांची मकाबले में तीन दो से हराकर बुदवार को अडिशा हकी बिश्व कप के सेमिफिकेश कर लिया है कलिंगा स्टेडियम में मिली जीत के साथ इंगलेंड ने चोती बार आंतिम चार में कदम रख लिया है और सही फाइनल में उसका सामना 15 दिसंबर को जर्मनी और बेल्जिम के बीच होने बाले क्वाटर फाइनल मैच की बिजिता टीम से होगा दोस्तों बात करें मैच की तो मैच में पहले क्वाटर के शुआत के बाद 11 मिन्ट में इंगलाइन को पहला प्रेंटर काना मिला पर इसमें वे असफर है इन दोनों ही टीमों ने पहले क्वाटर में गोल करने की बहुत गोशे की लेकिए दोने टीमें पहले क्वाटर में गोल नहीं कर पाई टीम के लिए फिल्ड गोल स्टाइम में में बेरी मिल्टन किया। ऐसे में एक एक से बाबर दूसरा क्वार्टर समाफ़त हो गया। इसरे क्वार्टर में चालिए में मिंट में इंगलेंड को एक फिर पैंटरी कानल मिला। लेकिन बो गोल नहीं कर पाई। इसके बाद 55 मिंट में बिल्ड कलाना ने फिल्ड गोल कर इंगलेंड को दो एक की बड़ दला दी। आज़ेंटिना ने चोत्ते क्वार्टर में आकरमा खेल दखाना शुरू कर दिया। और ऐसे में उन्होंने 58 मिंट में पैंटरी कानल मिला पर गोल नहीं हो पाया। और इसके अगले मिंट में आज़ेंटिना ने गोल कर स्कोर को दो दो कर दिया। पर इसके बाद मैच के उन्होंने मिंट में हैरी मार्टी ने फिल्ड गोल कर अपने टीम को आज़ेंटिना के खलाब 3-2 से बड़ दिया। और इस बर्ट के साथ ही इंगलेंड ने जे मैच तीन दो से जीत लिया और सेमी फाइनल में अपनी जगा पक्की काल ली दोस्तो दूसरे मैच में अस्ट्रेलिया ने फ्रांस को राकर सेमी फाइनल में अपनी जगा पक्की काल ली है तो दोस्तो आपको कैसी लगी हमारी न्यूज हमें कमेंट करके जूर बताएं अगर आप होकी के फैन है तो इस वीडियो को एक लाइक जूर कर दें और स्पोर्स की लेट सब्डेट के लिए हमारा चैनल सब्क्राइब करें थैंक्स पूर वाचिंग